आसनसुल के बारबनी थानकशेत्र के दो मोहानी बजार स्थित जैन मंदिर में हुई चोरी की घटना की जाच CID ने शुरू कर दी है CID के फिंगरप्रिंट विशेशग्यों ने मंदिर से फिंगरप्रिंट के नमुने संग्रह किये बताया जाता है कि चोर जैन मंदिर में धावा बोलकर लगबग 1500 साल पुरानी भगवान महावीर की मूर्ती समित अन्यकई सामागरे लेकर फरार हो गए थे आसन सूल के बारबनी थाना चित्र के दोमानी बजार स्थीद जैन मंदिर में हुई चोरी की घटना की जांच CID ने शुरू कर दी है बुदवार को कुलकाता से CID की टीम जैन मंदिर पहुँची CID के फिंगरप्रिंट विशेशकों ने मंदिर से फिंगरप्रिंट के नमोने शंग्रह किये साथ ही मंदिर कमिटी के सदशों से बात चीत कर पुरी घटना के बारे में जानकारी ली गौर्टल भै की चोरों ने जैन मंदिर में धाबा वोला था और लगभग 150 साल पुरानी भगवान महाबीर की मुर्ती समेत अन्ने कई सामग्री लेकर फरार हो गए थे गत सोमवार सुभा जब चोरी की घटना का खुलाशा हुआ तो संसनी फैल गई इसे लेकर इलाके के लोगों में भी काफी आक्रोस देखा जा रहा है मंदिर से लगभग 150 साल पुरानी भगवान महाबीर की मुर्ती समेत अन्ने कई मुलेबान सामग्री चोरी हुई है चोरी की सिकायत बारबनी थानी में दर्च कराए गई थी अब तक पलिसेस मामली की जाच कर रही थी लेकिन अब जाच का जिम्मा CID ने संभाल लिया है मंदिर से फिंगर प्रिंट के नमोने संग्रक करने के साथ ही CID चोरी की घटा में शामिल आरोपियों को चिन्नित कर ग्रिफतार करने के प्रयास में जुड़ गई है CID के एक फिंगर प्रिंट विशेशक ने बताया की अभी सुर्वाती दौर की जाच चल रही है फिलहाल फिंगर प्रिंट के नमोने एकत्र किये गए है आसन सोल से संतोष मंदल के रिपोर्ट पबिक टाइम्स परस्टिम बर्दमान जिले में पहली बार आपके सहर रानी गंज में कल्यानी आटो मबाल्स लेकर आये है शांदार लुक और फीचर्स के साथ अच्छी बैटरी रींज वाले कोमा की इलेक्रिक बाइक्स और स्कूटर जहां आपको मिलेंगी जापानी टेकनोलोजी योगत इंडियास फर्स्ट इलेक्रिक क्रूशियर बाइक कोमा की रेंजर इंडियास लार्जेस्ट इलेक्रिक स्कूटर कोमा की TN95 यहां आपको मिलेगी बैंक लोन की शुविधा हमारा मोटो है राइट कोमा की गो इलेक्रिक गो ग्रीन कल्यानी आटो मोबाइल्स NH2 पंजाबी मौर रानी गंज कॉंटेक टंबर 7044-743675